पहली और पांचवी श्रताब्दी के बीच किसी समय हिंदू रिशी पतंजली ने पूरे भारत में प्रचलेत प्राचीन, ध्यान संबंधी परंपराओं को सहिता बद्ध करना शुरू किया. उन्होंने योग सूत्र नामक 196 पुस्तिकाओं में लगभग भारतिय सब्भेता जितनी पुरानी तकनीकों को दर्ज किया. इन ग्रंतों ने योग को शुद्ध चेतना की स्थिती तक पहुँचने के प्रयासों में बाहरी वस्तूओं पर ध्यान केंडरित करने से मन को रोखना या रोखना के रूप में परिभाशत किया है. समय के साथ योग में जिमनास्टिक और कुष्टी के भौतिक तत्व शामिल हो गए. आज आधुनिक योग के लिए बहुत सारे द्रिष्टिकों हैं, हालाकि अधिकांश अभी भी पतंजली के अभ्यास के तीन मूल तत्वों को बनाए रखते हैं. शारेरिक मुद्राएं, सांस लेने के व्यायाम और आध्यात्मिक चिंतन. व्यापक रूप से माना जाता है कि शारेरिक और मानसिक व्यायाम के इस मिश्रण से स्वास्तिय लाब का एक अनुखा सेट मिलता है. जैसे ताकत और लचीलेपन में सुधार, फृदय और फेफड़ों के कारे को बढ़ावा देना और मनुवैज्ञानिक स्वास्त को बढ़ाना. लिकिन इस प्राचीन परंपरा के लाबों के संबंद में कंटेंप्ररी अध्यायनों ने क्या दिखाया है? कई शोधकर्ताओं के प्रयासों के बावजूद, योग के लाबों के बारे में विशिष्ट दावे करना कठिन है. गतिविधियों के इसके अनोखे संयोजन से ये निर्धारित करना मुश्किल हो जाता है कि कौन सा घटक विशिष्ट स्वास्ते लाब पैदा कर रहा है. इसके अतरिक्त योग अध्ययन अक्सर छोटे नमूना अकारों से बने होते हैं जिन में विविधिता का आभाव होता है और स्वर रिपोर्टिंग पर भारी निर्धभरता परिणामों को व्यक्ति परक बना देती हैं. हना कि कुछ ऐसे स्वास्ते लाब हैं जिनका दूसरों की तुल्ना में अधिक मजबूत वैग्यानिक समर्थन हैं. अईये लचीलेपन और मजबूती से शुरुवात करें. योग की शारीरिक मुद्राओं में अपने शरीर को मोडने से कई मानस्पेशी समूहों में खिचाब होता है. अलपा वधी में स्ट्रेचिंग इन मानस्पेशियों, लिगमेंट और टेंडन की जल सामगरी को बदल कर उन्हें अधिक लोचदार बना सकती हैं. समय के साथ नियमित स्ट्रेचिंग स्टेम कोशिकाओं को देजित करती हैं, जो फिर नई मानस्पेशी टिशू और अन्य कोशिकाओं में विभिधित होती हैं, जो लोचदार कोलाजन उत्पन करती हैं. बार-बार स्ट्रेचिंग से मांस्पेशियों को संकुचित करने की शरीर की प्राकृतिक प्रतिक्रिया भी कम हो जाती है, जिससे लचीलेपन के लिए दर्द सहन शीलता में सुधार होता है। शुधकर्ताओं ने ये नहीं पाया है कि योग का कोई भी एक रूप दूसरे की तुलना में लचीलेपन में अधिक सुधार करता है। इसलिए विशिष्ट आसन का प्रभाव स्पष्ट नहीं है। लेकिन अन्य कम प्रभाव वाले व्यायामों की तरह योग स्वस्थ आबादी में फिटनेस और लचीलेपन में विश्वस्निय सुधार करता है। इस अभ्याज को एक संभावित शक्तिशाली चिकित्सिय औजार के रूप में भी दिखाया गया है। विभिन प्रकार के मस्किलो कंकाल सम्मंधी विकारों वाले रोगियों से जुड़े अध्ययनों में कम प्रभाव वाले व्यायाम के अन्य रूपों की तुलना में योग दर्द को कम करने और गतीशीलता में सुधार करने में अधिक सहायक था है। मौजूदा व्यायाम दिंचर्या में योग को शामिल करने से पुरानी पीठ के निचले हिस्से में दर्द, रूमिटॉइट गठिया और और ऑस्टियो पुरोसिस जैसी कठिन स्थितियों के इलाज के लिए दाकत और लचीले पन में सुधार हो सकता है। योग का शारेरिक व्यायाम और नियमित श्वास का मिश्रुण फेपडों के स्वास्ते के लिए समान रूप से चिकित्सी है साबित हुआ है। ख्रॉनिक ब्रॉंकाइटिस, वात्सफिती और एस्थमा जैसे फेपडों की बीमारिया ओक्सिजन ले जाने वाले मारुगों को सिकोर देती हैं, जबकि रक्त में ओक्सिजन लाने वाली मेंब्रेन को कमजोर कर देती हैं। लेकिन सांस के व्यायाम जैसे योग वाले उन मारगों को बाधित करने वाली मानसपेशियों को आराम दे अवक्सिजन प्रसार में सुधार करते हैं। रक्त में ऑक्सिजन की मात्रा बढ़ाना विशेश रूप से कमजोर हृदय की मानस्पेशियों वाले लोगों के लिए साहयक होता है, जिनें पूरे शरीर में परियाप्त ऑक्सिजन पंप करने में कठिनाई होती है, और स्वस्थ रिदय वाले लोगों के लिए यह अभ्यास ब्लड प्रेशर को कम कर सकता है और रिदय रोग के जोखिम तत्मों को कम कर सकता है। योग का सबसे व्यावक रूप से मनाया जाने वाला लाब साबित करना सबसे कठिन हो सकता है। इसके मनोवग्यानिक प्रभाव योग और मनोवग्यानिक भलाई के बीच लंबे समय से संबंध के बावजूद इस बात पर बहुत कम निरनायक सुबूत है कि ये अभ्यास मानसिक स्वास्त को कैसे प्रभावित करता है सबसे बड़े दावों में से एक ये है कि योग अवसाद और चिंता डिसॉडरों के लक्षणों में सुधार करता है चुकि इन स्थितियों का निदान उनकी उत्पत्ती और गंभीरता के अनुसार विस्तृत रूप से भिन्न होता है इसलिए योग के प्रभाव को मापना मुश्किल है हनाकी इस बात के सबूत हैं कि योग तनाव के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकता है साथ ही ध्यान या विश्राम भी योग के प्रभावों पर शोध अभी भी विक्सत हो रहा है भविश्य में हमें विविद प्रतिभागियों को शामिल करते हुए बड़े अध्ययन की आवश्क्ता होगी जो दिल के दौरे, कैंसर की दर, कॉगनिटिव कार्य और बहुत कुछ पर योग के प्रभाव को माप सकते हैं लेकिन अभी योग व्यायाम करने, विचार और आराम करने के तरीके के रूप में अपनी प्राचीन परंपरा को जारी रख सकता है अधिक आकर्शक इतिहास, बहरी अंतरिक्ष रोमांच, मन जुकाव दर्शन और आपके शरीर के बारे में सबसे याद रिच्छित प्रशनों के उत्तर के लिए इस चैनल की सदस्यता लें, हमसे जुड़े रहें और जिग्यासू बने रहें